हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो डिजिटल लार्णिंग वन्स अगें मैं हूँ अर्विन चौधरी और आप देख रहे हैं एंडॉड सीरीज और आज हम बात करने वाले हैं कि हम किसी डिवाइस की स्क्रीन को कैसे स्प्लिट कर सकते हैं बड़ सबसे पहले हम यह चीज देखेंगे कि हमें किसी डिवाइस की स्क्रीन को स्प्लिट करने की रिक्वार्मेंट क्यों होती है क्या हमें इसकी क्यों आउशकता पड़ती है तो सबसे पहले हम इसकी थूरी देख लेते हैं सबसे आपके पास कोई 3.8 इंच का डिवाइस है सबसे आपका डिवाइस है और आपने इसमें कोई एप्लिकेशन क्रियेट की सबसे आपने इसमें पटन क्रियेट किया है आपने इसको मार्जिन देख तॉप से और लेफ से 100-100 डिकन अब आपके अप्लिकेशन इस डिवाइस के अकॉर्डिंग तो बिल्कुल फिट है क्योंकि आपने इस डिवाइस के अकॉर्डिंग मृज lin चीया को डिजैन किया आप सबस्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्दू में अपटने अप्लिकेशन को इस द्वाइस पर रन कर भी कोई तoh उस डिवाइसपे शिस का लीस इस टाइप से देखेगा क्योंकि यही सेम स्क्रीन साइज लेगा सेम एक्स और वाई डारिक्शन से इसकी पोजिशन लेगा तो यह कुछ अजीब साड डिजाइन लगेगा तो अब इसका सॉलुशन क्या है तो इसका सबसे पहला सॉलुशन तो यह है कि आप एक लेयाउट 3.8 इंच के डिवाइस के अकॉर्डिंग बना है एक लेयाउट आप 10.1 इंच के स्क्रीन के अकॉर्डिंग बना है मतलब आपके पास अगर दो डिवाइस पर आपको सपोर्ट करवाना है तो दो यू लगेंगे अब इंडिया में बहुत सारे अलग-अलग डिवाइस है और हर एक की अलग-अलग जो स्क्रीम साइज और स्क्रीम डिजरॉलिशन होता है मतलब हर डिवाइस के अकॉर्डिंग हमें अलग-अलग लियाउट बनाना पड़ेगा सपोर्ज मेरे किसी की पास 5.0 इंच का स्क्रीन साइज का मोबाइल है तो उसके लिए अलग व्यू लगेगा 3.8 इंच के लिए अलग लगेगा 4.0 के लिए अलग व्यू लगेगा 6.0 के लिए अलग व्यू लगेगा 7.0 के लिए अलग व्यू लगेगा 8.0 के लिए अलग व्यू लगेगा और 10.1 इंच के लिए अलग व्यू लगेगा मतलब जितनी स्क्रीन साइज उतने लियाओर बनाने पड़ें है तो यह तो पूरा मतलब बहुत कॉंपलिकेटिड वर्क हो जाएगा किसी भी डेवलपर के लिए इसका दूसरा सॉलूशन यह है कि हम डिवाइस को स्क्रीन की जो डिवाइस की स्क्रीन ने होती है उसको स्क्रीट करके इस प्रॉबलम को रिजॉल कर सकते हैं तो आएए हम देखते हैं इस प्रॉबलम को कैसे रिजॉल कर सकते हैं तो एक हम ना व्यू लेते हैं अब सपोज यह आपका है 3.8 इंच का स्क्रीन साइज और यह है 10.1 इंच की स्क्रीन साइज अब हम क्या करते हैं कि इसको डिवाइड कर लेते हैं 3 by 3 यह मैंने 3 by 3 में इसको डिवाइड कर लिए इसको भी 3 by 3 में डिवाइड कर लेता हूँ सेम यह 10.1 इंच में भी कुछ इस तरह विवाइड कर लेता हूँ अब सपोज मैं इसमें एक बटन लेता हूँ मैंने बटन लिया और इस बटन को मैंने इस बॉक्स में फिट कर दिये completely बदलब मैं अभी थोड़ा सा इसको कर नहीं पाया बट यह इसका पूरा फिट हो गया तो यह इस स्क्रीन में यह इस तरह कुछ दिखाई देगा फिट होगा पूरा अब अगर मैं अगर मैं इसको अभी मैंने थीन पार्ट में डिवाइड किया अगर मैं इसको फॉर पार्ट में डिवाइड करता हूं तो और ज्यादा हाई एक्रेंसी होगी 5.1 में डिवाइड करता हूं तो और ज्यादा हाई एक्रेंसी होगी मतलब मैं जितनी ज्यादा इस स्क्रीन साइज को डिवाइट करूंगा उसकी जो एक्विडेसी इतनी बरती जाएगी मतलब वो इतने मॉल्टिपल डिवाइस पे सपोर्टेड होगा तो इस कारण हम अपनी जो डिवाइस की स्क्रीन इसको स्प्लिट करते हैं अब हम स्का प्रेक्टिकली इंप्लिमिमेशन ली कि हम इसको कैसी यूज़् करते हैं तो सब्से पहले मम न Holz प्रजिक्ट क्रिएट करते हैं मैं नाम देदेता हूं split screen के नाम स्वेक्ट एप्लिकेशन क्रेट कर दी अभी मेरा डिफाल्ट जो ले आउट है अब मैं यहां पर इस लियाउट को चेंज कर देता हूं इसको मैं लीनियर लियाउट रग देता हूं अभी हम एक दूसरा लीनियर लियाउट ले लेता हूं और मैंस को फिल और इसको भी में फिल पैरन्ट कर लेता हूं और मैं इसका ओरिंटीशन ले लेता हूं वर्टिकल क्योंकि मुझे इसको वर्टिकल डिवाइड करना है या वर्टिकल इसको स्प्लिट करना है अब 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 इसके अंदर में एक और दूसरा अब इसके अंदर क्या है यह मेरा पूरा लियाउट हो गया अब इस लियाउट को मुझे दो बाद में डिवाइड करना है तो मैं गया करता हूँ इसके अंदर दो लियाउट ले लेता हूँ अब मुझे इसको वर्टिकल डिवाइड करना है तो मैं गया करता हूँ इसकी जो विट से इसको फिल पैरेंट कर देता हूँ और इसकी जो आई टेसको में 0TP देता हूँ जीरो डीपी मैं अभी आगे इसको समझा दूँग आपको और मैं इसको वैट ले लेता हूँ वन दूसरा ले ले लेता हूँ अब आप देखेंगे मेरी स्क्रीन दो पार्ट में डिवाइड होगी अगर आपको क्लियर नहीं दिख रहा है तो मैं इसका बैकराउंड चेंज कर देता हूँ इसका बैकराउंड कलर चेंज कर देता हूँ और इसका मैं यह देखें अब अगर मेरे को इसको वर्टिकली स्पोस मैं इस पार्ट को वर्टिकली डिवाइड करना चाहता हूँ दो पार्ट में तो वो हम कैसे करते हैं तो अगरता हूँ यह लेता हूँ और इसके अंदर मैं इसको फोरिजन्टल लगा देता हूँ और इसको मैं जीरो डीपी देता हूँ जीरो डीपी और इसको मैं फिल पे रेंट कर देता हूँ श्याद कुछ गड़बर हूँ है तो एक में अगरता हूँ अब इसके अंदर में कॉपी पेस्ट कर देता हूँ अब मैं क्या करता हूँ इसको वर्जन्टल कर देता हूँ और इसको मैं जीरो डीपी ले देता हूँ और इसको फिल पे रेंट कर देता हूँ इसको यहाँ कॉपी पेस्ट कर देता हूँ अब मैं इसका कलर बैक्ग्राउंड कलर मैं इसको वाइट रख लेता हूँ और इसको मैं ब्लैक कर देता हूँ यह देखें इस तरह हम इसको वाइटिकली और हरुजन्टली किसी भी स्क्रीन को स्प्लेट कर सकते हैं आज के लिए इतना ही और दोस्तों आपको इस तॉपिक या किसी भी टॉपिक से रिलेटेट को क्योरी हो अब बिल्कुल विदाउट एनी हजिटेशन अब मैरे को अब कमेंट कर सकते हैं मैं बिल्कुल उसको रिजाल्व करने की कोशिश करूँगा तो आज के लिए इतना है थैंक यू बेरे मुच्छ